सभी अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे, पढ़ाई लिखाई आपकी बढ़िया चल रही है। और आगे बढ़ते हैं हम बिना बात आगे बढ़ाए टॉपिक पे। आज पढ़ेंगे एक चर राशि में रैखिक समीकरण, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं linear equation in one variable. हमें उम्मीद है कि आपको क्लियर दिख रहा है और मेरी आवाज आ रही है। अगर हाँ तो एक बार यफ लिख के जोरदार कमेंट करें और सेशन को लाइक करके अपनी उपस्थिति दीजिए कि आप आ गए हैं। UP Deled 2nd sem exam पर आधारित होगा ये सिलेबस, जो सिखाएंगे जो पढ़ाएंगे, लेकिन जिनको math नहीं आती, जिनको math सीखना है, जो ganit में पीड़ित हैं, उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छी क्लास है, हेल्पफुल है। समीकरण के बारे में तो ऑलरेडी आप जानते हैं कि समीकरण होता क्या है। इसमें देखिए, यदि एक चर, चर क्या है, अचर क्या है, ये सब मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं, फिर भी एक बार बता देता हूं क्योंकि मैं आदत से मजबूर हूं, हर चीज बताता हूं बार बार। चर ए से लेकर के जेड तक के जो भी लेटर होते हैं, जैसे ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डॉट डॉट जेड तक, ये सभी चर या वेरिएबल कहलाते हैं इंग्लिश में। ठीक है, अब फिर से समझना कि एक चर राशि में रैखिक समीकरण का मतलब क्या होता है। यहां पे देखो लिखा है, यदि एक चर वाले समीकरण में चर की अधिकतम घात एक हो तो वो एक चर राशि में रैखिक समीकरण यानी linear equation in one variable कहलाता है। ओके, एग्जाम्पल यहां पे लिखे गए हैं, अभी इनको हम और क्लियर करेंगे इधर साइड में। आइए समझिए, जो कोई ऐसी महान आत्माएं हैं जिनको आता है वो कमेंट कर दें फट से कि हाँ इसमें कौन सा सही है, बताओ। चलो फर्स्ट नंबर प्रश्न है मेरे यार, अगर इसमें ए सही है तो आप लिख दो वन ए, अगर डी सही है तो वन डी। इस तरीके के कमेंट आप करेंगे, हम उम्मीद करते हैं। अर्पिता आर्या, ममता यादव, अलका सिंह, सत्यम झा, इंदू, चांदनी सिंह राजपूत और सचिन, कनकट वीडियो, सौरभ, अनुराधा, दिव्या, चांदनी, जो भी बच्चे जुड़े हैं सभी का कमेंट आ रहा है और मैं देख रहा हूं। ये लाइव चल रहा है आज 28 अगस्त 2023। बहुत अच्छा। हाँ, देखिए समझिए, यहाँ पे थोड़ी सी समझिए, फिर बाद में और आके बात करेंगे। जैसे अगर ये एक्स है प्लस वाई है प्लस ये इतना है, ये तो आपको दिख ही रहा है। अच्छा, यहाँ पर घात अगर हम पूछे तो कितनी है, सबको दिख रहा है, घात यहाँ पे 2 है। हम्म, अगर मैंने कहा कि भैया ये बताओ यहाँ वाई घात कितना है हो फलाने, तो आप कहोगे हाँ वाई घात में सात है, सात है ना। हम्म, सबको पता है, कोई डाउट नहीं इसमें। अगर इसमें मैंने कहा कि जेड का घात यहाँ कितना है तो, तो सबको दिख रहा है पांच है, यानी आप घात पकड़ना जानते हो और कुछ जानो पकड़ना है ना जानो। देखो तो अब समझो, अगर मैंने कहा इसमें कितनी घात है तो कोई नहीं दिख रहा है ना, कुछ नहीं है ना। हम्म, देखिए क्यों ना सहाय होके गणपत सहाय, समझ रहे हो। देखो पहले समझो, ए में कुछ नहीं है तो इसमें घात एक मानी जाती है। किसी भी चरपद पर यानी वेरिएबल्स पर अगर कोई पावर आपको नहीं दिख रही है, जैसे मैंने अभी दिखाया, तो उसकी घात हमेशा वन मानी जाती है। वन क्या, एक। तो अब मुझे बताओ फिर इसी में से इसमें कितनी घात है, एक्स में, वाई में कितनी है, बताइए कितनी कितनी घात है। सोनम जी कमेंट आ रहा है, सचिन, दिव्या मिश्रा, सरस्वती राठौर, ममता वर्मा, हाँ कमेंट आ रहा है आपका, आ रहा है। चलिए एक एक घात है भैया, कुछ नहीं तो एक एक घात मानी जाती है। क्या मानी जाती है? एक एक घात, जहां कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो रैखिक समीकरण क्या होता है, लीनियर इक्वेशन क्या होता है? एक ऐसा इक्वेशन जिसमें पूरे समीकरण में मैक्सिमम घात एक हो, अधिकतम घात एक हो। तो पहले तो तुम समझ लो कि अधिकतम घात होती क्या है। देखो अधिकतम घात क्या है, इस समीकरण में अधिकतम घात कितनी है बताओ, अभी जवाब मत दो। इस समीकरण में मैक्सिमम पावर कितनी है बताइए, जल्दी करिए, कमेंट में सबका देख रहा हूं। वेरी गुड, ठीक है। मनीषा सिंह बहुत अच्छा, प्रियांशु ठीक है। इसमें मैक्सिमम पावर कितनी है, आओ चलो आओ दिखाता हूं। इसमें फाइव है, इसमें टू है, इसमें नाइन है, ए में कुछ नहीं है तो कुछ नहीं है, बात खत्म, उसमें कोई वेरिएबल है ही नहीं। तो भैया इसमें नौ, दो और पांच में सबसे बड़ा क्या है, तो सबसे बड़ा नौ है। तो आप कह सकते हो इस इक्वेशन की सबसे जो ज्यादा पावर है वो नौ है, यानी अधिकतम घात कितना है, नौ है। आइए ठीक है, बहुत अच्छा। तो मैक्सिमम घात आप लोग समझ गए पक्का? चलो ठीक है। यानी अब किसी भी इक्वेशन में अधिकतम घात कितनी है आप समझ गए ना, पक्का समझ गए, कोई डाउट नहीं? चलो ठीक है, एक बता दो बस।
बताइए इसमें यक्स की मैक्सिमम पावर कितनी है? यानी हम कह सकते हैं कि इस समीकरण की अधिकतम घात कितनी है। ये इसमें जितनी अधिकतम घात होगी इसको उतनी घात का समीकरण बोलेंगे। बताइए जनाब, फरमाइए जल्दी जल्दी, चलिए गौर फरमाइए और जवाब दीजिए। नहीं हिलना नहीं। बताओ भैया ये कितने घात का समीकरण है? दो घात का है दो घात समीकरण बोलेंगे, एक घात का है तो लीनियर इक्वेशन चर बोलेंगे ना, रैखिक समीकरण। वेरी गुड, देखता हूं। ममता वर्मा, मनीषा सिंह, रिशु सिंह, कितना है? ट्वेल्व है, बहुत अच्छा। इसमें मैक्सिमम पावर बारह है, यानी ये बारह घात का समीकरण है। क्या खटपट हो रहा है यार, ये बारह घात का समीकरण है, तो तुम सब समझ गए हो। लेकिन एक जगह धोखा हो जाता है, कहां पता है? जहां आप थोड़ा एक्टिव नहीं रहते हो, चौकन्ने नहीं रहते हो, वहां धोखा हो जाता है। आजकल जिंदगी में पल पल लोग धोखा ही दे रहे हैं आपको। देखो समझो, आप खुद भी अपने आप को धोखा दे रहे हो, क्या सही नहीं है? है। मोबाइल में रील देख रहे हो चार चार पाँच पाँच घंटे, क्या है ये? ये धोखा ही तो है, अपने आप को दे रहे हो। देखो पहले फिलहाल उसकी बात छोड़ो, नहीं गरियाओगे। ये कितने घात का समीकरण है? इसमें यक्स की मैक्सिमम पावर कितनी है? जल्दी कमेंट करो, जो सही बता लेगा इसका हम मान लेंगे कि उसका बेसिक बहुत अच्छा है। इसको अगर बता लोगे तो बेसिक आपका काफी हद तक ठीक है। यक्स की पावर कितनी है? जितेंद्र जी, अलग अलग राज्य का अलग अलग नियम होता है, ठीक है, तो आप दूसरे वीडियो में कमेंट करिए इसके बारे में। हिमांशु दो बता रहे हैं, धीरेश तीन बता रहे हैं, मनीषा एक, अंजनी दो। देखिए अधिकतर लोग धोखा खा जाते हैं, मैंने कहा नहीं। कभी कभी आंखों का देखा और कान का सुना भी सच नहीं होता है, क्योंकि देखने में नमक और चीनी भी एक जैसे दिखते हैं, समझ रहे हो? तो कभी भी ऐसा धोखा खाने से पहले जांचें परखें, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। आइए देखिए कैसे। अबे यार क्या लिखा था भैया, मिटा दिया, रुको रुको आया। चलो देखो, इसमें घात x की मैक्सिमम तीन है, दो नहीं है, तीन है, तीन है। देखो कैसे, इसमें तीन है घात, इसमें थोड़ा भविष्य तक देखो, दूर तक, केवल अपने आगे ही मत देखो, आगे क्या होने वाला वो भी देखो। इसमें ये यक्स गुणा में है, इसके साथ मल्टीपल में है। अभी ये फाइनल मल्टीपल होगा तो यक्स क्यूब प्लस ये सेवन यक्स इक्वल नाइन ये बनेगा भैया। अब इसमें देखोगे, उसमें नहीं देखोगे। अब समझ गए? भूलना नहीं कभी। अब एक बार सभी सेशन को लाइक करो फटाफट जोरदार। चलिए, आपकी भी थोड़ी जिम्मेदारी है ना, मैं आपके लिए तो जो कुछ हो सक रहा है सब कर रहा हूं भरपूर। एक चीज और याद दिला दूं कि आपको पूरी कंप्लीट क्लास ढंग से सिस्टम से PVR Study ऐप के अंदर मिल रही है, ठीक है। तो सभी समझ गए कि नहीं? चलें आगे। चलिए अब क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा, और थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो ये बैच नंबर है आपकी कौन सी? इस बैच का नाम है लक्ष्य बैच। इसमें थर्टीन नंबर सेशन है आज। कौन सा है? थर्टीन नंबर सेशन है। इसको मुझे शुरू में दिखा देना चाहिए था फिलहाल, लेकिन नहीं दिखाया, थोड़ी गलती हो गई, लंबा खींच दिया मैंने समझाने में ना। जो भी फ्री क्लास का नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं, पीडीएफ नोट्स आदि सब कुछ हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं, हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि व्हाट्सएप पे हम कुछ नहीं देते हैं। आज का टॉपिक है एक चर राशि के समीकरण, यानी linear equation in one variable. ये मैं दिखा चुका हूं, तो ये तो अभी यही चल रहा था, चलो चलाते हैं फिर आगे। आइए अब समझ लेना, मुझे बता देना कितने घात का समीकरण है। अगर ये चीज पकड़ लिए तो आपको ये चैप्टर क्लियर हो गया। बताइए ये कितने घात का समीकरण है, जवाब दीजिए। स्वीटी सिंह समझ में आ रहा है? देखिए ये क्लास सिर्फ उनके लिए है जिनको math नहीं आती है, जो math सीखना चाहते हैं, या जो UP Deled के कैंडिडेट हैं जिनको UP Deled का परीक्षा देना है second semester का, या उनका बैक वैक लगा है, शादी ब्याह तय हुआ था, गड़बड़ा गया, DELED नहीं निकला, है ना, पता है कि नहीं? ये थोड़ा सा अजीब सा लगता है सुनने में, लेकिन अधिकतर यूपी में और बिहार में भी ऐसा होता है शायद। उनको भी पता है, उनके घर वालों को भी पता है कि इसका DELED नहीं निकलने वाला, DELED निकल भी गया तो इसका tet ctet super TET कभी नहीं निकलने वाला, टीचर नहीं बनना उसे, बस नाम इसलिए लिखवा दिए हैं।
कि लड़कियां पढ़ती रहेगी तो ब्याह हुआ हो जाएगा, कहेंगे कि हाँ बेटी बिटिया btc कर दिया है, btc कर दिया है मतलब पढ़त लिखत दिया है, ऐसे नहीं ना कि बैठी गोबर नहीं भरत, समझ रहे हो कि नहीं? तो अगर इसमें से कोई है इस तरीके का तो आपको एक मौका मिला है, आप ये चीज़ गलत भी साबित कर सकते हो मेहनत करके अच्छे से। सिर्फ ब्याह शादी के लिए नहीं, ज़िंदगी में एक उद्देश्य भी होना चाहिए, पूरा कर सकते हैं। तो कितने लोग हैं ऐसा, इसलिए मतलब इस तरीके के कमेंट कर दीजिए, कोई किसी को जानता नहीं है, बताओ। अंजनी यादव आप भी उसी में से हैं, दिव्या मिश्रा, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप हैं, मैं पूछ रहा हूं। अरे मैं समझता हूं उतना। चलिए ठीक है, आगे बढ़ें। नहीं नहीं, मुझे भी कुछ लोग सजेस्ट करते हैं कि ऐसा मतलब करना चाहिए। हम्म, तो ये कितने घात का था, इसका जवाब कोई दिया है? ममता वर्मा, पांडे हिमांशु, आपका हिमांशु है नाम है कुछ और है? तो जो लोग इस तरीके के हैं उनको एक मौका मिला है, वो मेहनत करके आगे बढ़ सकते हैं लाइफ में। देखिए किसी के भरोसे रहने से ना अच्छा है खुद के भरोसे रहो। अगर आप गर्ल्स हैं तो आने वाले टाइम में अगर आप सोचते हैं कि आपके हस्बैंड ही पति परमेश्वर ही सब कुछ होंगे, तू जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है, तो फिर ये ठीक नहीं है। ठीक है, थोड़ा थोड़ा आत्मनिर्भर बनना चाहिए। और मैं नहीं कहता कि आप बिगाड़ लड़ाई झगड़ा करके अलग होके अपना कुछ ऐसा करने को सोचें, लेकिन हाँ देखो आजकल का जो टाइम है और जो आने वाला टाइम है, उस टाइम में अगर हस्बैंड वाइफ दोनों नहीं कमा रहे हैं तो घर का सिस्टम अच्छे नहीं चलता है। अगर जिस घर में एक ही कमाने वाला है, दस खाने वाले हैं, भले वो लाखों रुपए कमा रहा है, फिर भी ढंग का कपड़ा जूता चप्पल नहीं हटता है। तो ये बात है, इसलिए पढ़ाई जरूरी है। तो आप चलिए सवाल का जवाब दीजिए ईमानदारी के साथ। वन नंबर क्वेश्चन है, अगर ए सही है तो वन ए लिखिए, अगर डी सही है तो वन डी लिखिए, अगर सी सही है तो वन सी, क्योंकि आप समझ गए हो। बताइए, मैं हटता हूं, चलिए। जुल्फिकर अली, सोनम, हाँ कमेंट आ रहा है, सबका कमेंट आ रहा है, मैं नाम सबका बोलूं ऐसा पॉसिबल नहीं है। ठीक है, आइए। तो इसमें कौन सा सही है कोई बताया एनीवन? सबसे पहले किसी ने बताया है तो उनका नाम है क्रिस सूर्यवंशी, अनुराधा, अलका, मनीषा। ठीक है, रैखिक समीकरण इनमें कौन सा है जो कि दिख रहा है, सीधा सीधा दिख रहा है, तो वो सी वाला है। कौन सा है? सी वाला।
सी वाला सही है। देखिए ए वाला क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें गुणा होगा तो इसकी मैक्सिमम घात दो बन जाएगी। इसकी तो खुद है आंख फाड़ के देखो दिख रहा है, इसका तो इसमें से कम हो जाएगा तब वो तीन घात बचेगा। तो क्लियर? आइए इसको देखिए प्यार से समझिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आप नए हैं पुराने हैं तो जान रहे हो। इसका फुल कोर्स ढंग से पढ़ने के लिए PVR study ऐप डाउनलोड करें। सेकंड में जवाब दीजिए। अगर इसमें ए सही है तो आप टू ए लिखेंगे, अगर फी है तो टू सी, बी है तो टू बी। ये कमेंट का तरीका है, जल्दी करें फास्ट। याद दिलाते हैं एक बार फिर से, आज आप पढ़ रहे हैं रैखिक समीकरण, linear equation in one variable, यानी एक चर राशि में रैखिक समीकरण। बहुत अच्छा। आ, इंदू यादव जी कमेंट आ चुका है आपका, पूजा, मनीषा, क्रिस, चांदनी, सारे सेमेस्टर के कोर्स PVR study ऐप में हैं, एक बार वहां जाके ट्राई करें। यूट्यूब पर तो डेमो चलती है, जो जो टाइम बचता है मैं ले आता हूं, बाकी दिन भर मैं एप्लीकेशन में ही पढ़ाता हूं। याद रखना कि बारह में से मैं नौ से दस घंटे एप्लीकेशन में ही पढ़ाता हूं, ठीक है। एक दो घंटे यूट्यूब पे चलती है तो आप लोग जानते हो यही सब है, यही सब नहीं है। रैखिक समीकरण ये तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि इसमें दो घात है, इसमें एक घात एक कम हो जाएगी तो भाई ये भी रैखिक समीकरण बन जाएगा, और ये भी है, नहीं है पूछ रहा था, ये भी रैखिक समीकरण है। तो रैखिक समीकरण कौन सा नहीं है भैया? इसका आंसर अगर तुम कहना चाहोगे ना तो करेक्ट आंसर ये वाला है राजा जी, ये वाला है, ये वाला आंसर है, इसको कह सकते हो टू ए। देखिए मैं मौके मौके पे हटता हूँ सामने से, स्क्रीनशॉट ले लिया करिए, और इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे मैं क्लास के बाद भेज दूंगा दो चार दिन में, और कभी कभी तो तुरंत भेज देता हूँ। बहुत ऊपर चला गया यार ये। चलो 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 बताओ बताओ। रैखिक समीकरण का हल बताइए, इसमें y का मान क्या होगा? जिनको कुछ नहीं समझ में आ रहा वो नो लिख के कमेंट करेंगे कि हाँ हमें कुछ नहीं आ रहा, एकदम हम मतलब नहीं बेइज्जती करूंगा, जाने दो, कोई बात नहीं। देखिए किसी को अगर कुछ नहीं आता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, जो कुछ भी है, नफरत, प्यार, मोहब्बत, पढ़ना लिखना, उठना बैठना, खाना पीना, अच्छा बुरा कर्म, सब धरती पे आने के बाद ही सीखते हैं। समझ रहे हो कि नहीं? तो अगर आपने अभी तक नहीं सीखा तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन आप सीखने के लिए तैयार नहीं है, ये गड़बड़ है। पूजा यादव का आंसर आ गया, सोनम दुबे का भी आ गया, इंदू, क्रिस, ऋषभ। देखो भैया ये इक्वेशन है बाबूजी, ये मैंने लिख दिया हल, और इनको प्यार से यहाँ ले आया उतार के और इज्जत के साथ यहाँ लिख दिया। Y का मान निकालना है, सेवन वाई ऐसे करेंगे, लिख देंगे थ्री फाइव उधर फाइव जाएगा तो प्लस का माइनस हो जाएगा। अब ये y बराबर ऐसे रहेगा, इसमें से घटेगा माइनस दो आएगा और y इधर जाएगा बटे में होके हो जाएगा, यानी b वाला सही है, आप कह सकते हो थ्री का b। इसका मतलब पहले जो जवाब दिए उनका सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ कदम बढ़ाइए और y का मान बताइए, जल्दी करिए। ऑप्शन दे दी का हो, हम्म देखा फिर ए बी सी डी, अच्छा आ, तीन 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 चार सात, सात बटा तीन सात बटा दो सात बटा पाँच जीरो। एक और ले लो नान आप दीज, एक ही ऑप्शन और ले लो यफ वाला, पता नहीं, पता नहीं जी, हाँ क्योंकि कुछ लोग इसमें होंगे जिनको पता नहीं, हमें मालूम है नहीं। इंदू जी दोबारा देखिएगा बाद में, क्लास खत्म हो जाएगी तब। देखिए पढ़ लिख लीजिए, कहते हैं ना सफलता आत्मविश्वास से मिलती है। आत्मविश्वास जो है ना वो आत्मसम्मान से बढ़ता है, और आत्मसम्मान आत्मनिर्भरता से मिलता है, दूसरों पर निर्भर होने से नहीं। समझा? सफलता आत्मविश्वास से मिलती है, आत्मविश्वास आत्मसम्मान से मिलता है, और आत्मसम्मान जो है वो आत्मनिर्भरता से आता है। तो इसलिए आत्मनिर्भर बनिए, उसके लिए मेहनत करिए।
समझ रहे हो कि नहीं? नहीं, ये स्पेशली गर्ल्स के लिए है। वो तो सोचते हैं नहीं हम पढ़ें चाहे ना पढ़ें, हमारे लिए तो कोनो पढ़ ही रहा है, है ना, यही सोच होती है ना। और लड़के के लिए तुम्हारा तो कुछ नहीं होने वाला, धरती पे सिर्फ जनगणना काम आओगे अगर नहीं पढ़ोगे तो, क्योंकि उनके लिए तो कोई ना कोई पढ़ ही रहा है, कुछ नहीं होगा दाल रोटी चली जाएगी, भले मार पिटाई खा के, लेकिन मिलेगा। और तुम्हारा तो कोई हाथ भी नहीं पकड़ने वाला मिलेगा, इसलिए कम से कम इतनी तो सोच के रखो। चलो आगे बढ़ें। चलिए ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसमें जो आंसर हो जाएगा वो लोगों ने बता ही दिया है। देखिए इधर से टू वाई इधर साइड आएगा, माइनस हो जाएगा, इतना तो सबको पता होगा। अगर नहीं पता तो आप zero level math पढ़िए, नंबर पे संपर्क करिए, नीचे दिया गया है, बेसिक से पढ़ाएंगे बिल्कुल शून्य से। अगर ये नहीं पता कि अक्षांतर पक्षांतर कैसे होता है, इधर फोर बच रहा है और ये इधर पे गया माइनस तो इधर हो गया प्लस, ठीक है। इधर से उधर होने पर चेंज हो जाता है। वैसे जैसे देखिए शादी के पहले मान लीजिए, स्पेशली गर्ल्स का एग्जांपल लें, तो घर में चाहे पंखा भी नहीं है, लाइट भी नहीं आती ढंग की, लेकिन शादी के बाद जाने के बाद है मैं तो अपने पापा के यहाँ एसी में ही रहती थी। हाँ समझ रहे हो, यहाँ चाहे गोबर के कंडा पाथा तो वहाँ जाने के बाद छी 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 मैं तो कभी नहीं छूती। समझ रहे हो मैं क्या बताया, मेरा मतलब क्या है, चेंज, वही मैं यहाँ बताना चाहता हूँ। इधर जो भी रहेगा उधर जाके अपोजिट हो जाएगा। अगर इधर माइनस चिन्ह है उधर प्लस, उधर प्लस है इधर माइनस, चेंज होगा बदल जाएगा। देखो इधर इसमें से घटेगा तो कितना आएगा, तीन वाई बराबर ये सात और वाई बराबर, अब इधर गुणा में है उधर जाएगा भाग में, मैंने कहा ना अपोजिट मतलब उलट पलट जाएगा, तो ये सात बटा तीन सही है ना। किसी को इसमें कोई प्रकार की तकलीफ नहीं, तो सात बटा तीन यानी ए वाला सही है। प्रिया शुक्ला जी बताइए आपकी क्या शिकायत है? ये कह रहे हैं कि हम लाइक नहीं करेंगे क्योंकि आप मेरा कमेंट नहीं पढ़ते हो। संडे के दिन हम लाइव करते हैं और हमारी कोशिश है डेली ना, मैं थोड़ा थोड़ा लापरवाह हो जाता हूँ, बाकी डेली मैं गुड मॉर्निंग का लाइव करता हूँ सुबह नौ बजे के लगभग, उसमें मैं सिर्फ कमेंट ही पढ़ता हूँ और कुछ नहीं करता हूँ, उसमें आया करिए।
इसका स्क्रीनशॉट लीजिए फट से। इस चैनल पर मैं एक सीरीज लेके आ रहा हूं जिसमें सिर्फ 10 वीडियो में पूरा बेसिक जीरो लेवल से खत्म होगा, बहुत जल्दी लेके आऊंगा। तो आप यूट्यूब पे सर्च करें rajkumarYadav sir maths, ये दिख रहा है लाल लाल, और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। भैया खत्म, ये तो खत्म जो कुछ था। तो एक बार सभी बताओ कि आप लोग समझ गए लीनियर इक्वेशन समझ गए? तो एक जो जो समझ गए हाँ बोलें, जो ना समझे वो ना बोलें, और जो कुछ ना बोलें उनको तो हम क्या ही कहूँ। देखिए बोलना जरूरी है ज़िंदगी में, जो कम बोलते हैं नहीं बोलते हैं ना, बड़ा खतरनाक होते हैं वो। हाँ मैंने देखा है, अनुभव किया है, छुपे रुस्तम होते हैं। गुरमुसाहा जी का कहा। ज़्यादा कुछ तो इसमें है नहीं, मैं क्या ही बताऊं यार। इसमें दो चर वाले समीकरण भी हैं, पक्षांतर विधि और एक कौन और विधि है इसमें, हाँ सत्यापित कीजिए कि चर का दिया गया मान निम्न समीकरणों का हल है या नहीं है। बता भैया, y माइनस लिखो लिखो, कुल मिला के इनका आंसर दिया है। पहले तो मैं तुम्हें मान निकालना बता ही दिया हूँ, क्वेश्चन नंबर लिख लो 8 9 10 कुछ भी लिख लो, बराबर दो एक्स। तो इसमें यक्स का मान दिया है साथ ही मेरे 4। आपको ये बताना है हल करके कि इसमें यक्स का जो मान 4 दिया है वो इसका मान है या नहीं है। चलिए बताइए। देखो कमेंट के चक्कर में डिस्टर्ब हो जाता है, मैं मोबाइल फेंक दे रहा हूं दूर और मैं कमेंट अब नहीं देखूंगा। जिनको पढ़ना ईमानदारी से देखो, नहीं पढ़ना है तो जाओ बर्बाद हो जाओ, क्योंकि कोई आपको नहीं रोक सकता है। ठीक है, खुद ही आप अपने आप को बदल सकते हो। जिंदगी में याद रखना, किसी को बदलने की कोशिश मत करना। मैंने एक नहीं दो नहीं कईयों बदलने की कोशिश किया है और कभी नहीं बदला कोई। ठीक है, चाहे आपका भाई बहन हो, चाहे आपके रिलेटिव हो या आपकी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हस्बैंड वाइफ हो, कभी कोई चेंज होता नहीं है किसी के करने से।
आइए, इसमें कह रहा है कि यक्स का ये मान चार जो है दिया है, है या नहीं है। चलिए ट्राई करते हैं। तो four plus four equal to into four, आठ बराबर आठ हुआ ना। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब दिया गया जो मान है वो यक्स का मान है। सभी समझ गए, कोई तकलीफ ना किसी को? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब दिया गया जो मान है वो यक्स का मान है। अच्छे समझ में आ रहा है? अंजनी यादव जी आ रहा है, ठीक है, ओके। चलिए आगे बढ़े। अच्छा, तो कैसे कहेंगे कि है? अगर इसमें कुछ और होता तो कैसे कहते कि नहीं है? एक आठ और देखो फिर बताऊंगा। देखिए, अगर दोनों पक्ष बराबर आते हैं हल करने के बाद, जो भी वैल्यू दिया है वेरिएबल का रखने पर, तो हम कहेंगे कि दिया गया मान इसका है। अगर नहीं बराबर आता तो कहेंगे नहीं है। लेकिन कैलकुलेशन सही करोगे, जोड़ घटाना नहीं तो तुम उल्टा पुल्टा कर दो, कहोगे नहीं है। नीचे लिखो, फिर पेपर में ऐसे लिख देना, एग्जामिनर मोहित तो हो जाएगा एकदम से। अतः दिया गया मान समीकरण का हल है। आइए अगला देखिए, दिख रहा है ऊपर ज्यादा जाता है का? चल भैया लिखो, three x plus two equal two x plus seven, इसमें यक्स बराबर सात दिया है। चलो बताओ कितने लोग कहते हो कि ये एक्स बराबर सात इस समीकरण का हल है या नहीं है?
ऋषभ, पूजा, इंदु, अमित, हिमांशु, आओ देखो यहाँ लिखिए हल। ये तीन यक्स ऐसे रहेगा तो रहने का का है, रुक जा ना, अरे दादा सब मिट गया। देखो यक्स बराबर सात रखने पर, या फिर ऐसे लिख सकते हैं दोनों पक्षों में यक्स बराबर सात रखने पर, या और रखेंगे तो खुद ही हम दिख ही रहा है। तो तीन यक्स की जगह पे सात तो गुणा हो जाएगा धन दो बराबर की जगह बराबर दो, यक्स की जगह पे सात धन सात, तीन सते इक्कीस धन दो, तीन सते इक्कीस धन सात, तेईस बराबर अट्ठाईस। दिया गया मान इसका हल नहीं है। एक बार चेक कर लो, क्रॉस चेक कर लो कि सही है, कैलकुलेशन तो नहीं गलत है। इक्कीस, ए भैया यहाँ सात दूना चौदह हुए यार, कहाँ गया, कौन दुनिया में जिया था। चौदह धन सात, यही मैं बोल रहा था, कहाँ जी रहा हूँ मैं। चौदह सात तब तो इक्कीस हुआ, तब तो नहीं बराबर हो रहा यार, कहीं कैलकुलेशन में तो गड़बड़ नहीं है ना। चौदह छह कैसे तो होता है ना, हम्म, बराबर नहीं हो रहा है। प्रिया शुक्ला जी जब क्लास खत्म हो जाएगी तो आप इस क्लास को दोबारा देख लेना, ठीक है। इसका लिंक टेलीग्राम पे दिया गया है, क्लिक करोगे चलेगा। अब क्लास में कहो कि एक एक सवाल को हम सात सात बार या दो दो तीन तीन बार बताएं तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ऑनलाइन क्लास है, दोबारा आप इसे देख सकती हैं। तो निवेदन है कि इस तरह का क्वेश्चन आप फिर ना करें। और हाँ, कोई भी जो चाहता है कि रिपीट करें, एक बार बता दिया फिर बताएं दो बार तीन बार, तो मोबाइल में ऐसे बगल में टैप करोगे ना ऐसे, तो पीछे भी होता है स्ट्रीमिंग में भी, दोबारा देख लो फिर से।
हाँ तो यहाँ लिखोगे चूंकि एल एच एस बराबर आर एच एस नहीं है, लिखो चूंकि ऐसे F A does not equal R H S, अतः दिया गया मान यक्स बराबर सात, आपकी थोड़ा अलग तरीके से लिख दे रहा हूं अच्छे से, समीकरण का हल नहीं है। ठीक है, हल नहीं है। चलिए एक और बताइए, अब ये मत कहना कौन नंबर डाल दिए क्वेश्चन नंबर, कुछ भी लिख सकता हूं मैं, कोड है ये। यक्स बराबर टू अपान थ्री, चलो बताओ ये इसका हल है या नहीं है? अरे यार बड़ा ऊपर चला जा रहा है ये, रुको एक मिनट तो मैं इसको थोड़ा सा बैक करता हूँ। सब इन लोगों ने ना मेरा कैमरा ना उल्टा पुल्टा कर दिया इसी में, लात पैर मार मार के। ये आ, आ गया आ गया आ गया, आ रहा है, ठीक है, बढ़िया। आइए, तीन बटा दो एक्स माइनस फोर इक्वल तीन एक्स, इसमें कह रहा है कि एक्स का मान दो बटा तीन होगा या नहीं होगा, हल इसका है या नहीं। पहले रखते हैं, अगर बराबर आ जाएगा दोनों तो बोल देंगे है, और बराबर नहीं आएगा तो बोल देंगे नहीं है। चल भैया, रखने पर तो बराबर क्या होगा? तीन बटा दो, एक्स का मान दो बटा तीन है, माइनस फोर बराबर तीन गुणा दो बटा तीन। देख भैया, तीन से तीन, दो से दो निपट गया, वन माइनस फोर ये भी कट गया, सिर्फ दो बचेगा। माइनस तीन बराबर दो, बराबर नहीं है। देखो कहीं और है कुछ काय में, एक बार चेक कर लीजिए कैलकुलेशन सही है, कहीं भूल चूक तो नहीं हुआ। भूल चूक लेनी देनी है। सभी चेक करो सही है। दिव्या मिश्रा, ममता, प्रिया, ये कह रहे बाद में देख लेंगे। मतलब जो छूट गया इनको वही, यही तो प्रॉब्लम है यार ना। लोगों का जिंदगी में अगर सुई खो गई तो उसको दिन भर खोजेंगे, रात भर खोजेंगे, सारा काम छोड़ के। अरे मैं भी ऐसे करता हूँ, कलम का ढक्कन खो गया तो पढ़ाई लिखाई छोड़ के पहले ढक्कन खोजेंगे। अरे पढ़ लो, अभी ढक्कन मिल जाएगा फिर वैसे भी। कोई चीज़ खोजो तो नहीं मिलता है, समझ रहे हो ना। कोई चीज़ किसी इंसान, जानवर, प्राणी के पीछे पड़ो तो नहीं पड़ता है। अगर पीछे पड़ोगे तो आपकी परछाई भी नहीं पकड़ में आएगी आपकी। तो ये एक क्वेश्चन के पीछे पड़ी है, वो वाला बता दो, दोबारा बता दो तो पढ़ेंगे आगे। अरे छोड़ दो उसको, आगे बढ़ जाओ पहले। तो ये लिख लीजिए कि दिया गया मान जो है इस समीकरण का हल नहीं है। प्रिया विश्वकर्मा जी डेली होती है, सारी अपडेट टेलीग्राम पे मिलती है, टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन करिए, वहीं पता चलेगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हो गया। तो इस तरीके से आप लोग कर लेंगे ना। एक होमवर्क दो ठे लिख लीजिए, मुझे बताना। क्वेश्चन नंबर बारह, तेरह, पंद्रह कुछ भी लिखो। पाँच बटा दो यक्स प्लस तीन बराबर, सीरियल नंबर पे नहीं जाना कि बारह पंद्रह का है लिख रहे हो, ये क्वेश्चन नंबर है या कोड नंबर है, ये याद रखना बस।
मान रख करके हल करके बताना कि ये दिए गए जो मान है वो समीकरण का हल है या नहीं है, ठीक है। तो शुक्ला जी गए या हैं? कर लेंगे ना? आइए अब आप लोग इनको हल करके इनमें जो वेरिएबल्स हैं उनकी वैल्यू फाइंड करोगे। ये कोड नंबर है, यक्स का मान बताइए, कितने लोग कर लेंगे? ईमानदारी से बताइए जनाब, शर्माइए नहीं जनाब, बताइए एक्स की वैल्यू। अठारह ए, अठारह बी, अठारह सी, अठारह डी, क्या सही होगा? बिना कमेंट देखे ना मेरा जिया नहीं मानता है कि आप लोग क्या कह रहे हो। देखिए जिनको अच्छे से ढंग से पढ़ना है उन्हें क्लास पूरा देखना चाहिए। ये ना सोचो कि हम आए आधा मिनट में सब मिल जाएगा भाग जाएंगे, नहीं, लास्ट तक देखोगे सब बताएंगे, सब मिलेगा। जैसे एक देखिए विश्वकर्मा जी हैं, ये हैरान है काफ़ी चीज़ को लेकर के कि पहली बार आए हैं, जितना जल्दी मिल जाए सब ठीक है, मिलेगा, तसल्ली रखें। आइए इसमें क्या है, इसके बराबर इतना दिया है तो यक्स का मान पूछ रहा है। सबसे पहले आप एक काम करोगे, इनको ऐसे लिख लोगे। अब इक्कीस बटा दो जितना भी अचर पद है यानी गिनती वाला, इनको एक तरफ कर लिया। अब आपको भिन्न हल करना तो आता है, यहाँ ऐसे एरो लगाओगे, बराबर नहीं लगा सकते हो दो जगह। क्रॉस मल्टीपल करो तो इक्कीस माइनस दो तिहाई छः और ये दो, तो पाँच बटा दो यक्स, इक्कीस में से छः घटाओगे पंद्रह आएगा ना, क्योंकि पंद्रह पाँच बीस एक इक्कीस बटा दो। भैया यहाँ से यक्स बराबर करोगे उधर जाएगा, ये जो गुणा में है भाग में हो जाएगा, तो पंद्रह बटा दो ये भाग में जाएगा तो ऐसे बनेगा ये पाँच बटा दो। सिखाने के लिए लिख रहा हूँ, नहीं तो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ। अब यक्स बराबर ये पंद्रह बटा दो ऐसे रहेगा, नीचे जो भाग में ये भिन्न है ये पलट जाता है, गुणा में लग जाता है, तो दो बटा पाँच, दो से दो खत्म हो गया, पाँच तिहाई पंद्रह, यक्स का मान आएगा तीन। क्या कह रहे हो निरोग सियावन? नुपुर निगम, बड़ी देर कर दी आपने। देखिए बतियाए में जितना मजा होता है इन लोग का ना, उतना पढ़ाई में नहीं। हम्म हम्म बतलाते हैं तो कुछ दिन बाद कुछ ना कुछ मिलने की उम्मीद रहती है, पढ़ाई लिखाई में क्या मिलता है, है ना, समझ रहे हो? चलो फिर ठीक है। कमेंट में देखता हूँ, पढ़ाई वाला आंसर वाला कमेंट नहीं आता है, बाकी हाल चाल सब देख लिए हैरान रहा थे, कुछ लोग हाल चाल ले के लिए हैरान रहा कि तबीयत ना देख लिया तू लोग हमार। दो एक्स तीन एक्स माइनस चार, थ्री एक्स माइनस फाइव, तो इसमें यक्स की वैल्यू क्या होगी बताइए, जवाब दीजिए। ओ यक्स का मान क्या होगा? कितने लोग कर लेंगे? देखिए सबसे पहले कोष्ठक ओपन करेंगे तो टू एक्स माइनस ये थ्री एक्स ब्रैकेट खुलता है तो अंदर के चिन्ह बदल जाते हैं, एकदम पूरा बिंदास। इनको आपस में घटाओगे तो minus x plus four equal तीन एक्स माइनस फाइव। अब हम एक काम करेंगे, माइनस यक्स ये तीन एक्स इधर लाएंगे तो माइनस ये माइनस पाँच और ये फोर इधर जाएगा तो माइनस फोर जुड़ेगा, minus four x equal minus nine, ये minus nine upon minus four. देखा भैया, एक आंधार एक कैसे है कहावत, ज्यादा छोड़ा, आंधार पेंदर, दोनों माइनस माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। चोर चोर मौसेरे भाई, नाइन अपान फोर इसका आंसर होगा। छाप लो फटाफट। चलो हिमांशु बहुत बात करता भाई, सभी को समझ में आ गया तो एक बार हाँ बोल दीजिए जल्दी से ईमानदारी के साथ। जिनको आ गया समझ में एक बार हाँ बोलें, और नहीं आया तो ना बोलें। चलो हाँ या ना। अरे भाई ठंडी का महीना थोड़ा है, अगर रजाई में छुप के बैठे हो। हम्म बताइए जनाब, हाँ या ना, कुछ तो करो, कम से कम लगे तो कि हाँ हम पढ़ा ही रहे हैं इंसान को ही, नहीं तो लगेगा दीवार कैमरे यही सब जो भी हैं उल जलूल यही सब पढ़ रहे हैं बैठ के। प्रिया जी को समझ में आ गया, दिव्या को भी आ गया, सुमित को भी नहीं आया। रिपीट मतलब जब हम बता रहे थे तो आपका खोपड़ी दिमाग उसके पास गया था। कोई बात नहीं, ये तो फिलहाल मजाक की बात है जो भी है जी। देखो देखो देखो, जिनको नहीं आया ना कोई बुरी बात नहीं है, ऐसे अपना फ़ोन पकड़ो ऐसे और इसको पूरा स्क्रीन में कर लो, ऐसे चुप्पे से कमेंट हटा दो, ठीक है। और उसके बाद मोबाइल में ऐसे दिखेगा ना तो बाईं तरफ ऐसे टच करना, ऐसे ऐसे टक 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 छः सात बार किनारे साइड में, फिर वीडियो पीछे हो जाएगा, ठीक है। और पीछे हो जाएगा, फिर ऐसे करके जब देखोगे तो क्या होगा, फिर आपको एकदम क्लियरिटी समझ में आएगा, मतलब रिपीट हो जाएगा आपका। समझ गए? कोई डाउट नहीं ना? चलें आगे। तो पीछे करके देख लो, तो इसको भी देख लीजिए, आपके ही काम का है। इसका रेगुलर क्लास एप्लीकेशन में चलता है, PVR study app में डाउनलोड करके ज्वाइन कर लें, या फिर यूट्यूब पर इंतजार करें, हम बीच बीच में आते रहते हैं। अरे इनको हॉरिजॉन्टल और उसको क्या बोलते हैं दूसरा वाला, लैंडस्कोप ऐसे कुछ करके ना, ये सब नहीं समझ में आता, हमें खुद नहीं आता है, करके दिखाना पड़ता है, ऐसे पकड़ो या ऐसे पकड़ो। ये सब खतरनाक शब्द नहीं समझ में आते हैं, हमारा स्टूडेंट है ना ये लोग। चलिए, तो इसलिए दिखाते हैं डायरेक्ट प्रैक्टिकल। तो कुछ क्वेश्चन करते हैं। अब आज का क्लास का टाइम ओवर हो चुका है, ठीक है। आ, अब कुछ अलग तरह के क्वेश्चन math से ही संबंधित, चलिए जवाब दीजिए। अच्छा ठीक है, ये बताइए सबसे बड़ा न्यून कोण एक्यूट एंगल कितने अंश का होता है? हम यहाँ नंबर खूब सारा लिखेंगे, जैसे मान लो मैंने 50 लिख दिया, हैरान नहीं होना। सबसे बड़ा न्यून कोण बताओ कितने अंश का होता है? एक्यूट एंगल होता है ना ये, अब पता नहीं क्यूट होता है कि नहीं होता, लेकिन हाँ बोलते हैं एक्यूट एंगल। आयुष कह रहे हैं दिव्या टेलीग्राम की आईडी भेजो, भेजो, पढ़ाई लिखाई में कहाँ रखा है, चलो चलते हैं उधर, है ना। और ऐसे ही लोग होते हैं, पता है, कोई ऑफिस देखो, कोई कार्यालय देखो, शहर से होंगे जो अधिकतर लोग देख लो, घर में एक आती झाड़ू पोछा लगाने वाली, या आते हैं टॉयलेट वगैरह साफ करने वाले आते हैं ना लोग, दो ही हाथ पैर वाले होते हैं, चार नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि उनको मौका नहीं मिला था लाइफ में, शुरू शुरू में उनके माँ बाप ने भी उनको मौका दिया होगा, लेकिन वो भी ऐसे बुलाते होंगे चलो स्कूल के पीछे चलते हैं। हम्म। और इस टाइम क्या कर रहे हैं लाइफ में बाद में, सच्चाई है ये, बुरा नहीं है, चाहे मेल है या फीमेल है, जो मौका मिला है शुरू में अगर उसको छोड़ देंगे तो लास्ट में वही होगा फिर। कोई भी आप डीएम कार्यालय देखो या कोई ऐसी जगह जाओ जहां पर ढंग का प्रोफेशनल काम होता है, वहां पर झाड़ू पोछा लगाने वाले भी होते हैं। हॉस्पिटल में चले जाओ, सबसे अच्छा एग्जाम्पल, वहां पर एक 24 घंटे सफाई वाले होते हैं ना, और डॉक्टर भी होते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको बचपन में मौका नहीं मिलता है, बाकी थोड़ा बहुत मौका सबको मिलता है। और हाँ, ये कोई नहीं कह सकता कि पैसे की वजह से नहीं कर पाए। अगर आप रियल में करना चाहते हैं तो वैसे वैसे चीज़ें जुड़ जाती हैं और पैसे की व्यवस्था भी हो जाती है। ये चीज़ मैंने भी फेस किया है, तो ये मैं उनके लिए बोल रहा हूँ जो यहाँ पे ढूंढ रहे हैं, ये सच्चाई है, समझ रहे हो।
तो मेरा कहने का मतलब है पढ़ लो भैया, पढ़ लो, नहीं लास्ट में वही सब होने वाला है जो भी बताया मैंने। अच्छा बताइए, सबसे बड़ा कोण कितने अंश का होता है? कोई भी प्रकार का कोण की बात हम नहीं कर रहे, सबसे बड़ा कोण कितने अंश का होता है बताइए? लार्जेस्ट एंगल कितने अंश का होता है? कितने अंश का होता है बताओ? 360। बहुत अच्छे। सबसे बड़ा कोण 360 अंश का होता है। 360 से बड़ा कोई कोण नहीं होता है। जैसे मान लो हम ऐसे खड़े हैं, अगर हम ऐसे घूम गए तो कितने डिग्री हुआ? एक बार घूमे तो 90 हुआ, दोबारा घूम गए तो 180 हुआ, दोबारा घूम गए तो 270 हुआ, और चार बार घूम गए तो 360 हुआ, और फिर घूमोगे तो ज़्यादा नहीं होगा वो, 360 से बड़ा कोण नहीं होता है। देखिए कोण की मैंने बात किया था इसलिए इसको कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूं। देखो भैया ये कुछ है ना यूनिक है एकदम, जैसे 0, 90, 180, 360, ये यूनिक हैं, ये एक एक होते हैं सिंगल, अपने माँ बाप के सिंगल चिराग होते हैं ये, ये अधिक नहीं होते एक से। शून्य कोण बोलते हैं इनको, समकोण बोलते हैं इनको, स्ट्रेट एंगल, रैखिक कोण, रेखिक कोण क्या बोलते हैं यार, स्ट्रेट एंगल बोलते हैं इंग्लिश में, रिजु कोण बोलते हैं, रिजु कोण इसको बोलते हैं संपूर्ण कोण, ठीक है। बाकी ये होते हैं जो थोड़ा बेवफा टाइप के, वो है न्यून कोण, अधिक कोण और बृहत कोण। <clears throat> ये तीनों ढेर सारे होते हैं। ढेर सारे क्या होते हैं समझ लो वो भी। न्यून कोण साथी मेरे 1 से 89 तक होता है, अधिक कोण 90 नया की इक्यानवे से 179 तक होता है, और जो बृहत कोण होता है वो मेरे भाई 181 से 359 तक होता है। ये कोण की पूरी कहानी इतना ही है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं है। अगर इसको याद कर लोगे तो DELED में कोई भी सेमेस्टर आपका है, एक दो नंबर पक्का है, एक नंबर कंफर्म।
प्रिया विश्वकर्मा जी, एक के अधिक नाम होते हैं, जैसे किसी का घर का नाम पंकज है, स्कूल का नाम रवि है, तो वो होता है। तो सरल कोण भी बोलते हैं ऋजु कोण को, इनका कहना है वो कुछ गलत नहीं है, ठीक है। जो मैंने बताया इनके और भी नाम हो सकते हैं जो नॉर्मली ज्यादा यूज होते हैं, मैंने वो बताया।
स्कूल का नाम रवि है तो वो होता है।
सचिन जी कौन है? प्रदीप। सचिन जी आप डीपी मत देखो किसी का, तुम्हें क्या लगता है जो दिख रहा है उसमें वही है? उसकी मम्मी भी कमेंट कर रही होंगी तो धोखा हो जाएगा। तो तुम इस चक्कर में ना रहो कि जो डीपी लगी है फोटो में वही है। डीपी में लोग तो बिल्ली की फोटो लगा देते हैं, अपनी कुत्ते की लगा देते हैं, तो वो बिल्ली कुत्ता थोड़ी हो गया। ये कह रहे हैं कि डीपी जो लोग लगाए हैं हटाएं, हमें डिस्टर्ब हो रहा है क्योंकि मेरी नज़रें उसी पे जा रही हैं। तो आज का क्लास खत्म हो चुका है। एक बात याद रखना कि भैया जिनको डेली पढ़ना है, जैसे कुछ लोग कहते हैं क्लास रोज चलेगी, क्लास चलेगी कि नहीं चलेगी, कब चलेगी या कब तक बंद रहेगी, ये सारी अपडेट हम टेलीग्राम पे देते हैं, तो आप हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। सब कुछ ठीक ठाक रहा, बढ़िया रहा तो कल भी क्लास चलेगी।